नमस्कार दोस्तों, AstroJan के इस वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना हाथ खुद चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जीवन रेखा की, हम बात करेंगे मस्तिष्क रेखा की, हम बात करेंगे हृदय रेखा की और हाथ के अंदर जो भाग्य रेखा होती है वह किस तरीके से काम करती है हम उसके बारे में भी जानेंगे और हाथ में जो सफलता की रेखा होती है उसका क्या मतलब बनता है उसके बारे में भी जानेंगे। कुछ लोग व्यापार करना चाहते हैं तो हम हाथ के अंदर जो व्यापार की रेखाएं होती हैं के बारे में भी बात करेंगे और इन रेखाओं को स्वास्थ्य की रेखा भी कहा जाता है। कुछ लोग अब्रॉड जाना चाहते हैं जो कि ट्रैवल करना चाहते हैं तो हम यात्रा की रेखाओं के बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों, हम ये भी जानेंगे कि हमारे हाथ में विवाह रेखा कहाँ पर होती है और हाथ में संतान रेखा कहाँ पर देखते हैं। और हाथ के अंदर कुछ और भी रेखाएं होती हैं जैसे कि हमारी मंगल रेखा हो गई और हमारी मणिबंध रेखा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और हाथ के अंदर कुछ एक इंपॉर्टेंट साइन बनते हैं जैसे कि Money Triangle. हो सकता है कि कुछ हाथों में आपको V Sign देखने के लिए मिले, ये भी काफ़ी लकी माना जाता है। और कुछ एक हाथों में आपको एम का साइन देखने के लिए मिल सकता है, ये भी काफ़ी लकी होता है। और कुछ हाथों में आपको X का साइन भी देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर ये साइन आपके हाथ में मिल रहे हैं तो आप बहुत ही ज़्यादा लकी हैं। तो दोस्तों, बिल्कुल भी देर नहीं करते और अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे जीवन रेखा की। निम्न के मंगल से कुछ इस तरीके का कर्व बनाती हुई कोई रेखा केतु पर्वत की तरफ आती है तो इसे जीवन रेखा कहते हैं। अलग-अलग हाथों में यह अलग-अलग प्रकार की होती है। अगर यह आपकी रेखा काफ़ी साफ है, स्पष्ट है, तो इसका यह मतलब है कि आप अपने जीवन में ऊर्जावान रहेंगे और जीवन के प्रति उत्साहित रहेंगे और कोई भी कार्य जब भी करेंगे उसमें आपका उत्साह इन्वॉल्व होगा। अगर आप उत्साहित होकर के कोई भी काम करते हैं तो उसमें सक्सेस की गारंटी बन जाती है। दोस्तों, अगर आपको जीवन रेखा के ऊपर कुछ इस तरीके की छोटी-छोटी लाइनें ऊपर की तरफ जाती हुई मिले या फिर आपको कुछ ट्रायंगल जैसा मिल रहा हो या फिर बड़ा ट्रायंगल मिल रहा है देखने के लिए इस तरीके से, तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है। यानी कि जीवन का वो समय आपको आपका मकान बना के दे सकता है या फिर आप अपने बिजनेस को कुछ ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं या फिर आपको आपकी जॉब में प्रमोशन मिल सकता है। यदि जीवन रेखा पर आपको ऊर्ध्वगामी रेखाएं छोटी-छोटी मिलें या फिर आपको कोई ट्रायंगल बनता हुआ दिखे तो ये बहुत ही शुभ साइन माना जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम सेकंड इंपॉर्टेंट रेखा की बात करते हैं जिसे मस्तिष्क रेखा बोलते हैं। मस्तिष्क रेखा आपको निम्न के मंगल से कुछ इस तरीके से निकलती हुई दिखाई देगी और ये कर्व बना रही होगी और उच्च के मंगल और चंद्र पर्वत की तरफ जा रही होगी। अगर इस तरीके की रेखा आपके हाथ में है और लंबी है और साफ है और स्पष्ट है तो इसका मतलब है कि आपका ब्रेन बहुत अच्छा है।
जीवन में कामयाब होने के लिए हमारे मस्तिष्क का सही तरीके से काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। यदि हम पढ़ाई कर रहे हैं तो हमारी मेमोरी शार्प होनी चाहिए, जिससे कि हम एग्ज़ाम अच्छे से कर पाएँ। यदि हम व्यापार कर रहे हैं तो हमारी लॉजिक शक्ति बहुत अच्छी होनी चाहिए। इसमें हमारी मस्तिष्क रेखा बहुत मदद करती है। अगर ये साफ और स्पष्ट है तो बहुत अच्छी बात है। काफ़ी हाथों में आपको मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा से थोड़ी सी अलग मिलेगी, कुछ इस तरीके से। अगर ये रेखा यहाँ पर गैप बना करके चल रही है तो ऐसे लोग अपने विचारों के प्रति स्वतंत्र होते हैं, थोड़े जिद्दी स्वभाव के होते हैं, लेकिन अपने जीवन में कामयाब बहुत होते हैं, क्योंकि ये लोग अपने काम को लेकर के बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं और अपने काम के प्रति बहुत डेडिकेटेड भी होते हैं। लेकिन जिद्दी स्वभाव की वजह से काफ़ी बार ये अपनी फैमिली को इग्नोर कर देते हैं। लेकिन काफ़ी बार हमने देखा है कि कुछ रेखाएं इस तरीके से जीवन रेखा के साथ मिल जाती हैं मस्तिष्क रेखा से। ये काफ़ी अच्छी बात है। उस समय पर ये ये अपनी फैमिली को टाइम भी देने लगते हैं और फैमिली के साथ अच्छे तरीके से इन्वॉल्व भी हो जाते हैं। लेकिन ज़्यादातर हाथों में आपको मस्तिष्क रेखा कुछ इस तरीके की ही देखने के लिए मिलेगी जो जीवन रेखा के साथ जुड़ के जा रही होगी। अगर मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा के साथ जुड़ जाती है तो ऐसे लोग संस्कारी भी होते हैं और अपने धर्म को फॉलो भी करते हैं। दोस्तों, अगर मस्तिष्क रेखा कुछ इस तरीके से निकले और चंद्र पर्वत की तरफ काफ़ी अच्छी मुड़ जाए तो ऐसे लोग कलात्मक होते हैं, थोड़े इनोवेटिव होते हैं, अच्छे एक्टर हो सकते हैं, इवेंट मैनेजमेंट कर सकते हैं। ऐसे लोग साहित्य में बहुत अच्छा कर सकते हैं और बहुत अच्छे टीचर भी बन सकते हैं। ये लोग थोड़ा सा आर्टिस्टिक वर्क करने में इंटरेस्टेड रहते हैं। लेकिन ये रेखा ज़्यादातर हाथों में आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी और अगर ये दो मुखी हो जाती है तो इसकी इंटेंसिटी बढ़ जाएगी या चंद्र पर्वत की तरफ मुड़ जाएगी तो इनोवेटिव है और उच्च के मंगल की तरफ से एक रेखा इस तरीके से जुड़ती हुई मिल जा रही है तो ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं अपने काम के प्रति। तो दो मुखी रेखाएं हमेशा हाथ में अच्छी मानी जाती हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हृदय रेखा की, जो कि बुध पर्वत से निकलती है और बृहस्पति पर्वत की तरफ जाती है। ये हमारे प्रेम के स्वभाव को भी दिखाती है, हमारे आध्यात्म को भी दिखाती है और इंसान कितना रोमांटिक होगा उसके बारे में भी बताती है और जीवन में आप कितना उत्साहित रहेंगे उसके बारे में भी बताती है। अगर आपकी हृदय रेखा अच्छा सा कर्व बनाती हुई बृहस्पति पर्वत की तरफ पहुंच जा रही है तो ऐसे लोग ईश्वर में विश्वास रखते हैं और कहीं ना कहीं दूसरे लोगों की सेवा भी करना चाहते हैं। समाज में जो लोग थोड़े से पिछड़ गए हैं उनकी सेवा करके इन्हें बहुत खुशी मिलती है, क्योंकि इनकी भावनाएं इस तरीके की होती हैं। यदि आपकी हृदय रेखा शनि पर्वत पर आकर के रुक जाती है तो ऐसे लोग थोड़े मनी ओरिएंटेड हो जाते हैं, यानी कि ऐसे लोग हमेशा मनी के बारे में सोचते हैं, रिश्तों के अंदर भी मनी सोचते हैं, कहीं ना कहीं ये हमेशा पैसे को फोकस्ड किए रहते हैं। लेकिन कुछ समय के बाद हमने देखा है कि जब इनके पास पैसा जाता है तो यहाँ से एक रेखा निकलती है और बृहस्पति पर्वत की तरफ जाना शुरू हो जाती है कुछ इस तरीके से। तो इस समय ये ईश्वर में विश्वास भी करने लगते हैं। यदि आपकी हृदय रेखा दो मुखी हो जाती है कुछ इस तरीके से तो ये बहुत ही अच्छी बात है। इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। चलिए दोस्तों, अब हम चौथी सबसे इंपॉर्टेंट रेखा की बात करते हैं जिसे हम भाग्य रेखा बोलते हैं। इसे शनि की रेखा भी बोला जाता है और इसे धन की रेखा भी बोला जाता है।
यह रेखा शनि पर्वत से शुरू होती है और राहु के क्षेत्र को क्रॉस करती हुई चंद्र पर्वत की तरफ जा सकती है। ये रेखा साफ और स्पष्ट है तो ऐसे लोग काफ़ी लकी होते हैं, जो भी काम करते हैं उसमें इनका भाग्य साथ देता है। काफ़ी हाथों में ये आपको छोटी देखने के लिए मिल सकती है, काफ़ी हाथों में ये लंबी देखने के लिए मिल सकती है। तो जितनी लंबी होगी ये उतनी अच्छी होगी। यदि आपको भाग्य रेखा देखने के लिए ही ना मिले आपके हाथ में तो क्या होगा? तो आप क्या भाग्यशाली नहीं है या फिर आपके पास धन नहीं आएगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाथ के अंदर आपके जो माउंटेन्स हैं अगर उनके ऊपर शुभ चिन्ह बने हुए हैं तो ये भी काफ़ी शुभ माने जाते हैं और ऐसे लोग ज़्यादातर नौकरी करना पसंद करते हैं और नौकरी में बहुत ऊंचाइयों तक जाते हैं और काफ़ी धनवान बनते हैं। तो भाग्य रेखा अगर नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे हाथों में भाग्य रेखा नहीं होती है, लेकिन बाकी के जो साइन हाथ में होते हैं वो बहुत ही शुभ होते हैं, जिसकी वजह से अपने जीवन में काफ़ी धनवान भी बनते हैं और कामयाब भी होते हैं। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि भाग्य रेखा जो है वह शनि पर्वत से निकलती है और राहु के क्षेत्र को क्रॉस करती हुई चंद्र पर्वत की तरफ जाती है। तो अगर ऐसी रेखा है, साफ है, स्पष्ट है तो आप काफ़ी धनवान होंगे। कुछ हाथों में ये हो सकता है कि टुकड़ों में जा रही हो, अगर टुकड़ों में जा रही है तो इस समय पर जीवन का संघर्ष जो है वह काफ़ी बढ़ जाता है पैसे को लेकर के, लेकिन आप अपने जीवन में कामयाब बहुत होते हैं। और कुछ हाथों में ये जो भाग्य रेखा है वह जीवन रेखा से निकलती हुई मिलती है, तो इस समय पर भी आपको जीवन में कर्म करके आप काफ़ी भाग्यशाली बन सकते हैं। तो ज़्यादातर हाथों में ये रेखा देखने के लिए मिलती है और साफ और स्पष्ट होती है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे हम बोलते हैं सफलता की रेखा। यह आपको सूर्य पर्वत पर देखने के लिए मिलेगी। ये थोड़ी लंबी होती है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये आपके स्वाभिमान की रेखा भी है और ये कॉन्फिडेंस की रेखा भी है। अगर ये रेखा बनी हुई है तो आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी हो सकती है। अगर ये रेखा काफ़ी लंबी है, साफ है, स्पष्ट है तो आप गवर्नमेंट के साथ एसोसिएट होकर के काम कर सकते हैं, या फिर बिजनेस कर सकते हैं, या फिर बहुत बड़े अधिकारी बन सकते हैं, या गवर्नमेंट जॉब कर सकते हैं। तो सूर्य रेखा जो है वो गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। अगर आप बिजनेस भी कर रहे हैं तो उसमें भी एक अच्छे लीडर बन करके उभरेंगे, और प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो उसके अंदर भी ये सफलता की रेखा आपके अंदर एक आत्मविश्वास दिलाती है। अगर आपके अंदर आत्मविश्वास होगा, लीडरशिप क्वालिटी होगी तो आप अपने जीवन में कामयाब होंगे। इसी वजह से इसे सफलता की रेखा बोला जाता है, Success line बोला जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे हम स्वास्थ्य रेखा और व्यापार रेखा बोलते हैं। ये भी रेखा काफी इंपॉर्टेंट है जो लोग व्यापार करना चाहते हैं। व्यापार रेखा ज्यादातर आपको जीवन रेखा से कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी जो बुध पर्वत की तरफ जा रही होगी। काफी बार ये हाथों में अलग-अलग प्रकार की होती है। कुछ हाथों में ये आपको यहाँ से निकलती हुई बुध पर्वत की तरफ जाती हुई मिलेगी। कुछ हाथों में हो सकता है कि ये बीच में से निकल रही हो, हो सकता है कुछ हाथों में ये टुकड़ों के अंदर जा रही हो, या फिर एक से ज़्यादा रेखाएं देखने के लिए मिले, या फिर बुध पर्वत पर आपको कुछ खड़ी रेखाएं देखने के लिए। अगर इस प्रकार की रेखाएं देखने के लिए मिलती हैं तो ये व्यापार की रेखाएं हैं। ऐसे लोग व्यापार करने के इच्छुक होते हैं। अगर जॉब भी कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं उनका मन व्यापार में लगा रहता है। तो व्यापार के लिए आपको इन रेखाओं को देखना है। अगर ये बुध पर्वत पर जा रही हैं इस तरीके की रेखाएं तो ये व्यापार की रेखाएं कहलाती हैं, जैसा मैं अभी बना देता हूँ।
चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे बोलते हैं यात्रा रेखाएं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स विदेश जाकर के पढ़ाई करना चाहते हैं और हमारे पास क्वेश्चन लेके आते हैं कि हमारे हाथ में देख करके बताइए कि विदेश जाने का योग है या नहीं। यदि चंद्र पर्वत पर आपको खड़ी और लंबी रेखाएं देखने के लिए मिलती हैं तो इस केस के अंदर इंसान विदेश जाता है। अगर ये रेखा आपकी भाग्य रेखा से जाकर के मिल जाती है तो इस केस के अंदर आपका भाग्य उदय जो है वह विदेश जाने से होता है और विदेश से जाकर के आप काफ़ी पैसा कमा सकते हैं, नौकरी करके भी और व्यापार करके भी। काफ़ी बार ये जो रेखा इस तरीके से निकलती है और जीवन रेखा के साथ अगर मिल जाती है तो इस केस के अंदर आप विदेश में जाके बस भी सकते हैं। यदि आपके हाथ में कुछ रेखाएं छोटी-छोटी इस तरीके से बनी हुई हैं तो ऐसे लोग छोटी-छोटी यात्राएं करते हैं और इन्हें यात्रा करने का शौक भी होता है। और अगर ये यात्राएं काम को लेकर के रहें तो कहीं ना कहीं धन लाभ भी होता है। तो यहाँ से हम चेक कर सकते हैं कि आप किस तरीके की यात्रा करेंगे और आपको किस तरीके का लाभ होगा। तो ये जो रेखाएं हैं ये आपके यात्रा को दिखाती हैं, जो कि व्यापार को लेकर के हो सकती हैं, पढ़ाई को लेकर के हो सकती हैं या फिर फॉरेन में सेटलमेंट को लेकर के भी हो सकती हैं। तो इन रेखाओं को हम यात्रा रेखाएं कहते हैं, जो कि हमें चंद्र पर्वत पर देखने के लिए मिलती हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे हम बोलते हैं विवाह रेखा, जो कि आपको हृदय रेखा और बुध पर्वत की जो छोटी वाली उंगली होती है इसके नीचे देखने के लिए मिलेगी। ये रेखा कुछ इस तरीके से निकल रही होगी। अगर ये लंबी और साफ और स्पष्ट है तो आपका विवाह जो है वह समय पर हो जाएगा। दोस्तों, इस पीरियड को हम यहाँ से यहाँ तक का जो पीरियड होता है इसे 50 साल का पीरियड मान के चलते हैं कुछ तरीके से। और अगर ये मिड में आ रही है तो 25 साल की उम्र में आपकी शादी हो जाएगी। अगर ये रेखा छोटी उंगली की तरफ बढ़ रही है तो विवाह में थोड़ा विलंब होगा, और ये रेखा अगर यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है तो शादी जल्दी हो सकती है। दोस्तों, काफ़ी हाथों में आपको एक से ज़्यादा विवाह रेखाएं देखने के लिए मिलेंगी। इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आपके दो विवाह होंगे। इसका ये मतलब होता है कि एक विवाह हो सकता है कि जिसकी बात चले उसमें विवाह होते होते रह जाए या कुछ ऐसी कंडीशन हो जाए जिससे कि विवाह नहीं हो पाए, और दूसरी रेखा जो है वह विवाह करा देगी। और काफ़ी बार अगर आपका विवाह टाइम से हो गया और दूसरी रेखा एक और बनी हुई है, थोड़ी डिले बनी है, तो उस समय पर हो सकता है कि आप ईश्वर के प्रति जो है वो प्रेम करने लगे, क्योंकि यह रेखा स्नेह की रेखा भी होती है। क्योंकि काफ़ी बार हमने इस रेखा को जो लोग सन्यासी हैं उनके हाथों में भी देखा है, बहुत सारे गुरु हैं जिन्होंने शादी नहीं की है उनके हाथों में भी ये रेखा देखने के लिए मिलती है। तो उस समय पर इसे स्नेह रेखा बोला जाता है। ऐसे लोग अपने शिष्यों से प्यार कर सकते हैं, अपने गुरु के प्रति प्यार कर सकते हैं और ईश्वर से उनका प्रेम हो सकता है। तो ये प्रेम की रेखा भी है। और अगर आपको किसी के हाथों में बहुत सारी इस तरीके की रेखाएं देखने के लिए मिले, छोटी-छोटी, और एक बड़ी रेखा देखने के लिए मिले, तो जो बड़ी वाली रेखा है उस समय पर आपका विवाह होगा, और जो छोटी-छोटी रेखाएं होती हैं उसमें हो सकता है कि आप विपरीत लिंग के प्रति कुछ अट्रैक्शन महसूस करें। लेकिन ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मैच्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो वो डिपेंड करेगा। अगर आपके हाथ में एक रेखा है तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, काफ़ी बार मैंने देखा है कि विवाह रेखा की जो एज होती है वो 25 साल पर एक रेखा बन रही होती है, काफ़ी लंबी होती है, स्पष्ट होती है, लेकिन विवाह 25 साल पर नहीं हो पाता। तो उस केस के अंदर हम बृहस्पति पर्वत की कंडीशन देखते हैं। अगर बृहस्पति पर्वत शनि पर्वत की तरफ खिसक जाता है तो उस केस के अंदर विवाह में विलंब हो जाता है थोड़ा सा। तो आप इस केस में विवाह रेखा को देख करके ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपका विवाह किस एज में होगा। लेकिन अगर विवाह में विलंब हो रहा है तो आपको बृहस्पति पर्वत भी चेक करना है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे बोलते हैं संतान रेखा। विवाह रेखा पर कुछ आपको खड़ी रेखाएं देखने के लिए मिलेंगी। अगर आपको लंबी रेखाएं देखने के लिए मिल रही हैं तो इसका मतलब होता है तो संतान होगी वो पुत्र होगी। अगर छोटी रेखाएं हैं तो इसका मतलब ये होता है कि संतान जो होगी वो लड़की होगी। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी इस तरीके से समुद्रिक शास्त्र हमें बताता है कि अगर विवाह रेखा पर खड़ी रेखाएं देखने के लिए मिलती हैं तो उससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि हमारी संतान लड़का होगी या लड़की होगी। दोस्तों अगर आपको अंगूठे के इस पर पर यानी सेकंड पर पर आपको कोई यवमाला देखने के लिए मिलती है तो इसमें हम ये अनुमान जरूर लगा लेते हैं कि आपको संतान सुख की जरूर प्राप्ति होगी। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगली रेखा की, जिसे हम मंगल रेखा बोलते हैं। इसे एंजल रेखा भी बोला जाता है और सपोर्टिंग लाइन भी बोला जाता है। यह आपको जीवन रेखा के साथ कुछ पैरेलली इस तरीके से चलती हुई देखने के लिए मिलेगी। अगर ये रेखाएं देखने के लिए मिल रही हैं तो बहुत अच्छी बात है। कुछ हाथों में ये एक हो सकती हैं, कुछ हाथों में आपको एक से ज़्यादा रेखाएं देखने के लिए मिलती हैं। ये जो मंगल रेखाएं होती हैं इसका मतलब ये होता है कि जब जीवन में एक कठिन समय आता है तो उस वक्त आपको किसी न किसी की मदद की ज़रूरत पड़ती है, तो ईश्वर कहीं ना कहीं से आपके लिए मदद अरेंज कर देते हैं। इसी वजह से इन्हें मंगल रेखा भी बोला जाता है, सपोर्टिंग लाइन भी बोला जाता है और एंजल लाइन भी बोला जाता है। अगर ये आपके जीवन के अंतिम समय में कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल रही होती हैं तो जब आप बुजुर्ग हो जाते हैं तो आपके जीवन में कोई ना कोई ज़रूर होगा जो आपकी मदद करेगा। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं मणिबंध रेखा की, जो कि आपको कलाई पर देखने के लिए मिलेगी कुछ इस तरीके से। अगर ये रेखा साफ है, स्पष्ट है और इस पर कोई दोष नहीं है तो आप स्वस्थ रहेंगे। अगर इस रेखा पर आपको यहाँ पर कोई ट्रायंगल बनता हुआ दिखता है तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है, ऐसे लोग धनवान होते हैं। अगर इस रेखा के ऊपर कुछ ऊर्ध्वगामी रेखाएं ऊपर की तरफ जाती हुई रेखाएं भी मिलती है तो इन्हें भी काफ़ी शुभ माना जाता है। और अगर ट्रायंगल बन गया है तो ये तो बहुत ही अच्छा है, ये आपको काफ़ी धनवान बनाता है। कुछ हाथों में आपको एक से ज़्यादा Bracelet lines मिलेगी यानी मणिबंध रेखाएं। अगर आपको दो मणिबंध रेखाएं देखने के लिए मिल रही है तो दूसरी रेखा धन से रिलेटेड हो जाती है, इसमें इंसान धनवान होता है। और अगर आपको एक और रेखा देखने के लिए मिल रही है तो ऐसे में आध्यात्मिक शक्ति बहुत ज़्यादा हो जाती है। और काफ़ी बार मैंने देखा है कि जिनकी एज होने लगती है तो उनको तीसरी Bracelet lines आने लगती है। ऐसे लोग आध्यात्म की तरफ काफ़ी अच्छा अग्रसर हो जाते हैं और ईश्वर में बहुत अच्छा विश्वास रखते हैं।
चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं एक लकी साइन की, जिसे हम एम का साइन बोलते हैं। अगर हम हाथ में जरा गौर से देखें तो पाएंगे कि यहाँ पर हमें का साइन देखने के लिए मिलता है। अगर इस तरीके का एम का साइन देखने के लिए मिलता है तो ये बहुत ही लकी माना जाता है। इसका कारण क्या है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमें हृदय रेखा जो है वह साफ और मिल रही है, फिर यहाँ पे हमारी भाग्य रेखा भी है, फिर हमारी मस्तिष्क रेखा भी है और हमारी जीवन रेखा भी हमें देखने के लिए मिल रही है। यानी कि अगर इस तरीके की रेखाएं देखने के लिए मिलती हैं तो ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। यानी चार रेखाएं बहुत प्रोडक्टिव वे में काम कर रही है। जीवन रेखा भी है, मस्तिष्क रेखा भी है, भाग्य रेखा भी है और हृदय रेखा भी है। अगर आपका हृदय बहुत अच्छा है तो आप अपने जीवन में कामयाब होंगे, क्योंकि आपके जीवन में ऐसे लोग आएंगे जो आपको कामयाब बनाएंगे। आपका भाग्य भी यहाँ पर साथ दे रहा है और अगर हम देख रहे हैं तो हमारा मस्तिष्क भी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है और हमारी जीवन रेखा हमें जीवन के प्रति उत्साहित बना रही है। तो इसीलिए इसे लकी साइन बोला जाता है कि हमारे जीवन में ऐसे लोग आएंगे जो हमें कामयाब बनाएंगे। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगले साइन की, जिसे एक्स का साइन बोलते हैं। अगर आपकी हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा को एक रेखा इस तरीके से काट देती है तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है, क्योंकि इस केस के अंदर क्या हुआ कि राहु के क्षेत्र में आपको दो ट्रायंगल देखने के लिए मिल रहे हैं जो कि काफ़ी शुभ हैं, और हाथ में जब भी ट्रायंगल बनता है तो वो काफ़ी शुभ माना जाता है। और राहु के क्षेत्र में इस तरीके का अगर आपको एक्स बनता हुआ दिखता है तो इसे शुभ माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर राहु के जो गुण हैं वो काफ़ी ज़्यादा विकसित हो जाएंगे। ऐसे लोग यंग एज में काफ़ी ज़्यादा कामयाब हो जाते हैं, यानी कि कोई स्टार्टअप करते हैं या फिर इनकी जॉब जो लगती है वह काफ़ी अच्छी जगह लगती है। और कहीं ना कहीं जब ये व्यापार करते हैं तो ऐसे लोगों के साथ कुछ ऐसे लोग जुड़ जाते हैं जो इनको कामयाब बनाते हैं। तो एक्स का साइन होना अपने आप में बहुत लकी है और ऐसे लोग अपने जीवन में कामयाब होते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगले साइन की, जिसे हम वी का साइन बोलते हैं। इसे विष्णु का चिन्ह भी बोला जाता है। दोस्तों, अगर कोई रेखा हृदय रेखा से निकल रही है और शनि पर्वत की तरफ चली जाती है तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा रोमांटिक होते हैं। दोस्तों, ऐसे लोग पैसा भी कमाते हैं और ईश्वर में विश्वास भी रखते हैं और दो मुखी रेखाएं हाथ में बहुत ज़्यादा शुभ होती हैं। यहाँ पर हम गौर से देखें तो हमें शनि पर्वत के गुण भी देखने के लिए मिल रहे हैं और बृहस्पति पर्वत के गुण भी देखने के लिए मिल रहे हैं, इसीलिए इसे काफ़ी लकी माना जाता है। अगर आपका वी का साइन निम्न के मंगल की तरफ मुड़ जाता है तो भी ये लकी है, क्योंकि दो मुखी रेखाएं हमेशा अच्छी होती हैं। तो क्योंकि ये दो प्लैनेट की इंटेंसिटी को बढ़ा देती हैं, क्योंकि क्योंकि दो प्लैनेट की इंटेंसिटी उस रेखा पे आने लगती है, यानी कि हृदय रेखा बृहस्पति के गुण भी लिए हुए हैं और मंगल के गुण भी लिए हुए हैं, इसीलिए इस साइन को काफी लकी माना जाता है। दोस्तों, अगर ये तीन मुखी हो जाए या इस पे त्रिशूल का साइन बन जाए तो, तो ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इस पे शनि का प्रभाव भी आएगा, इस पे बृहस्पति का प्रभाव भी आएगा और इसे पे मंगल का प्रभाव भी आएगा, इसीलिए इसे राजयोग भी बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर हम दो मुखी की बात कर रहे हैं, तो अगर आपको ये वी चिन्ह देखने के लिए मिल रहा है और ये दो मुखी है तो बहुत ही लकी है।
चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अपने अगले साइन की, जिसे हम Money Triangle बोलते हैं। जैसा कि आप इस हाथ में देख रहे हैं कि यहाँ पर एक Money Triangle बन रहा है। अगर ये साफ और स्पष्ट Money Triangle बन रहा होता तो ऐसे लोग अचानक से धन प्राप्ति योग बना लेते हैं। ज़्यादातर मैंने देखा है कि ऐसे लोगों को पैतृक संपत्ति मिलती है और उस पैतृक संपत्ति को ये काफ़ी आगे तक लेके जाते हैं। अगर हम थोड़ा गौर से देखें तो हमें एक बड़ा ट्रायंगल भी देखने के लिए मिल रहा है। हाथ में ट्रायंगल होना हमेशा शुभ होता है। जिस पर्वत पर वो होगा उस पर्वत के गुण वो ले लेगा। तो यहाँ पर हमें दो ट्रायंगल देखने के लिए मिल रहे हैं, एक छोटा ट्रायंगल और एक बड़ा ट्रायंगल। अगर इस तरीके के ट्रायंगल हाथ में बने हो तो ऐसे लोग अपने जीवन में काफ़ी धनवान बनते हैं। अगर छोटा सा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वह एक समय पर बहुत बड़ा हो जाता है और काफ़ी बार ऐसे लोगों को पैतृक संपत्ति भी मिलती है या अचानक से धन मिल सकता है। चलिए दोस्तों, हम एक और चीज़ को देख लेते हैं जिसे हम बोलते हैं लव मैरिज साइन। अगर आपके बृहस्पति पर्वत पर आपको इस तरीके का क्रॉस बनता हुआ मिल रहा है तो इस केस के अंदर आपकी लव मैरिज हो सकती है। दोस्तों, अगर आपका शुक्र का पर्वत अच्छी कंडीशन में है, यहाँ पर कोई दोष नहीं है और स्ट्रेट लाइनें देखने के लिए मिलती है तो उस केस के अंदर भी आपके लव मैरिज के काफ़ी अच्छे चांस बन जाते हैं। और आपकी विवाह रेखा एकदम साफ और स्पष्ट बनी हुई है और आपकी हृदय रेखा इस तरीके से बनी हुई है और आगे जाके दो मुखी बन जाती है, तो इस केस के अंदर भी लव मैरिज के काफ़ी अच्छे चांसेस बन जाते हैं। और अगर आपको चंद्र पर्वत पर कोई रेखा इस तरीके से निकलती हुई ऊपर की तरफ जाती हुई मिले तो इस केस के अंदर भी लव मैरिज के काफ़ी अच्छे चांसेस बन जाते हैं। यदि सूर्य रेखा कुछ इस तरीके से निकले और आगे जाके दो मुखी हो जाए और हृदय रेखा पे जाके टकरा जाए तो इस केस के अंदर भी लव मैरिज होने के काफ़ी अच्छे चांसेस बन जाते हैं। दोस्तों, लव मैरिज के लिए हमेशा एज बहुत ज़्यादा मैटर करती है। यदि आप मेच्योर हैं और आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हैं तो आपके घर वाले भी लव मैरिज करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो उस केस में आपको थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए सही समय का और सही समय पर आकर के निर्णय लेना चाहिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद अब आप अपना हाथ खुद अपने आप देख सकते हैं। यदि आप हमारे astrologer से बात करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप हमें फ़ोन कर सकते हैं या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं। और यदि आप एस्ट्रोलॉजी सीखना भी चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं भगवान शिव और पार्वती से ये प्रार्थना करूंगा कि वह आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करे और आपको अपने जीवन में बहुत कामयाब बनाए।